अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to humare vlogs।
अस्सलाम वालेकुम everyone.
कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करते हैं आप लोग सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे और अपने घरों पे सेफ़ होंगे। तो क्या चल रहा है भाई आप लोग की लाइफ में? तो इधर तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कुछ बन रहा है और यहाँ मैं बता देती हूँ, यहाँ पे तैयारी हो रही है lab e shireen बनने की। और अपिया ने इसमें टू के जी टू लीटर वो ले लिया था दूध और उसके अंदर 12 टेबल स्पून ऐड कर दी थी चीनी और उसके बाद ले लिया है अपिया ने मैंगो कस्टर्ड पाउडर, कितना 8 टेबल स्पून ना।
Eight to nine tablespoon के बराबर, क्योंकि मुझे थिक कस्टर्ड बनाना था इसलिए। और जो पैन में आपने दूध देखा है वो पूरा एक मतलब पूरा दो लीटर नहीं है, दो, दो लीटर से थोड़ा सा कम है। ऐड तो मुझे पूरा दो लीटर ही करना था, लेकिन मैंने इसके लिए बचा लिया था कि इसको पाउडर को हमें डिज़ोल्व करना होता है, उसके लिए बचा लिया था थोड़ा सा, मतलब एक डेढ़ कप मैंने बचा लिया था कि बाद में इसके अंदर ऐड कर दूँगी, लेकिन पूरा दो लीटर ही दूध गया था।
हम्म।
अच्छा, चीनी मैंने इसके अंदर कम डाली है, वो फिर मैं सेकंड डे उसको ना एडजस्ट कर लूँगी आराम से ना,
अच्छा, ये रात का टाइम है, तकरीबन ये 12 बजे का टाइम होगा और मतलब 12 rabi ul Awal से एक दिन पहले का दिन है ये, ठीक है, रात है मतलब। और हम ये तैयारी कर रहे थे और ये मैं mehndi दिखा रही थी, जो मैंने mehndi आप लोगों के साथ शेयर की थी वो स्टिल लगी हुई थी और सूखी नहीं थी, थोड़ी थोड़ी सी वैसी रह गई थी, सूख चुकी थी, लेकिन मैं वेट कर रही थी थोड़ा अच्छा सा कलर आ जाए और उसके बाद फिर मैं अपने हाथ धो लूँगी।
अच्छा सा कलर आ जाए। हम्म।
खैर वो बन रहा था lab e shireen के लिए, उसका कस्टर्ड बन रहा था।
कस्टर्ड मैंने सोचा कस्टर्ड बना के रख दूंगी क्योंकि सबसे ज़्यादा इसमें टाइम लगता है, इसको ठंडा होने में टाइम लगता है।
हाँ।
और ऐसे ही होता है मीठा वगैरह जो होता है वो एक दिन ही बन, एक दिन पहले ही बना लिया जाता है, तो वो ज़रा सही रहता है थोड़ा ना, आप कह लें काम थोड़ा हल्का हो जाता है, थोड़ा नहीं कुछ ज़्यादा ही हल्का हो जाता है, ताकि ये ठंडा हुआ हुआ मिलेगा मुझे।
हाँ।
उसके बाद बस सब चीज़ों को कट करके मुझे सिर्फ मिक्सिंग ही करनी होगी, इसे पकाना नहीं पड़ेगा। तो इसलिए मैंने इसको ना सोचा रात में ही पका के रख दूँ तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा।
हम्म।
तो मैं ऐसे ही करती हूँ, कोई भी इस तरह का काम होता है तो हम लोग एक दिन पहले ही थोड़ा बहुत काम जो होता है ना वो हम लोग निपटा लेते हैं, और फिर हम लोग उसको फिर ना सेकंड डे करना ना इजी हो जाता है और जल्दी भी आप कामों से फारिग हो जाते हैं।
उसको कर लेते हैं,
अच्छा देखिए, इसमें थोड़ा सा दूध बचा था वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया। अच्छा, कस्टर्ड जब भी पकाया करें तो उसको अच्छी तरीके से पकाया करें, मतलब कस्टर्ड ऐड करने के बाद आप उसको मिक्स करते रहें और जब वो थिक हो जाए, थिक होने के बाद भी एक से दो मिनट तक अच्छी तरह पकाया करें, क्योंकि ऐसा होता है कॉर्नफ्लोर जो होता है ना उसका जो एक कच्चापन होता है, पाउडरी वाला टेस्ट आपने कभी महसूस किया हो, जो नए बनाने वाले हैं उनसे ये गलती हो जाती है कि वो पाउडरी सा टेस्ट रह जाता है, वो बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगता, मतलब आप कह लें कच्चापन रह जाता है उसके अंदर ना।
वो रह जाता है। हम्म।
तो देखिए कितना थिक है और ये ठंडा होने के बाद और मज़ीद थिक हो जाएगा।
हम्म।
तो मैंने क्या करा था, इसको कवर करके जब ये पक गया था तो मैंने इसको काउंटर पे ही छोड़ दिया था। जब ये रूम टेम्परेचर पे आ गया तकरीबन दो से तीन घंटे के बाद, तो उसके बाद मैंने इसको फ्रिज में रखा था। तो ये तो हमारा कस्टर्ड हो गया डन।
हम्म।
अब आ जाते हैं यखनी की तरफ। तो मैंने सोचा मैं यखनी भी चढ़ा दूँ ताकि मुझे नेक्स्ट डे जो है यखनी मतलब पक्की भी मिलेगी, गोश्त गला हुआ मिलेगा।
हम्म।
तो फिर मैंने क्या करा, यहाँ पे यखनी चढ़ा दी। अच्छा, यहाँ पर है हमारे पास गोश्त आएगा, बीफ का गोश्त है ये 750 ग्राम्स के बराबर। इसमें मैं एक अदद प्याज ऐड करूँगी, लौंगे हैं चार से पाँच अदद, थोड़ी सी काली मिर्चें हैंगी दस से बारह अदद, ज़ीरा हैगा तकरीबन वन टेबल स्पून के बराबर, ये मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। और इसके अंदर एक ये लहसुन की जो पोती होती है ये चली जाएगी, या लहसुन का बंच आप कह लें वो चला जाएगा इसके अंदर। और इसके अलावा इसमें जाएगी पोटली। तो पोटली के अंदर क्या है हमारे पास, सौंफ है और धनिया। तो सौंफ और धनिया को मैं ऊपर से इस तरह से नहीं डालती हूँ, इसको हम लोग जो यखनी वाला क्या कहते हैं बना रहे होते हैं, क्या कहते हैं इसको, यखनी वाला पुलाव बना रहे होते हैं, तो उसके लिए हम क्या करते हैं पोटली बना लेते हैं किसी कपड़े में, आ, किसी भी चीज़ में आप कर दें।
पोटली। Pulao.
यहाँ पे हमारे पास बैग हैंगे कॉटन के, ये मैंने ऑर्डर करके मंगाए थे और जैजी वालों से मंगवाए थे।
हम्म जैजी I think.
आपने इनके प्रोडक्ट्स देखे होंगे, अक्सर मार्केट में रखे हुए होते हैं। तो इधर से मैंने ये बैग्स मंगवा लिए थे। तो ये हर साइज़ के हैंगे, तीन साइज़ के हैंगे हमारे पास ना, तो इसके अंदर काफ़ी आसानी हो जाती है। बाद में इसको हम निकाल के धो के रख लेते हैं और ये दोबारा से यूज़ कर लेते हैं, मतलब आप इसको रीयूज़ कर सकते हैं आराम से ना।
हाँ।
और इसके अंदर मैंने नमक ऐड किया था तकरीबन वन टेबल स्पून के बराबर, मतलब मतलब टू टीस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा ही ऐड किया था, वन टेबल स्पून के बराबर।
हम्म।
और बस इसको मैं पकने के लिए छोड़ दूँगी जब तक कि गोश्त नहीं गल जाता। लेकिन मैंने क्या करा था, बस इसको आधा घंटा ही पका के बंद कर दिया था। नॉर्मली क्या होता है, गोश्त गल जाता है। बाकी का काम मैंने सोचा था इसको बाद में करूँगी क्योंकि रात बहुत हो गई थी और बस नींद आ रही थी, मतलब हमें तीन साढ़े तीन बज गए थे।
नींद आ रही थी। हाँ नहीं नहीं मैं बता देती हूँ इसको, जैसे ही बस एक सीटी लगी थी ना, और मतलब आधे घंटे तक ये कुक हुआ होगा, और उसके बाद अपिया ने इसका चूल्हा बंद कर दिया था। और उसने उसके बाद ये हुआ कि अपिया ने कहा भाई मेरे भी mehndi लगा दो, अपने तो लगा ली इतनी अच्छी, अब मेरे भी लगा दो। मैंने बोला हाँ हाँ भाई तुम्हारे भी लगाती हूँ।
हाँ,
तो मैं अपिया के mehndi लगाने के लिए बैठ गई थी और mehndi लगाने बैठी तो भाई आ गए थे और भाई लेकर आए हलीम गर्मा गर्म सी।
क्योंकि
<laughs> तो हमने बोला यार हम तो ज़रूर टेस्ट करेंगे, और अभी आप देखेंगे उनके आधी mehndi लगी रही थी और हम खाने बैठ गए हलीम। वाह वाह वाह, क्या ज़बरदस्त <laughs> चीज़ हुई थी।
<laughs> खाने इसलिए भी बैठ गए थे क्योंकि भाई आते हैं लेट, तो फिर उनको खाना वगैरह सर्व करना होता है। तो मेरे हाथ में तो ये लगी हुई थी और अम्मी इत्तेफाक से उठी हुई थी, तो अम्मी ने सर्व कर दिया था। तो हमने कहा भाई हमें भी हलीम दे दें, हम भी टेस्ट करेंगे।
हाँ, क्योंकि अम्मी हमारे साथ बैठ के बातें बातें कर रही थी, तो बस अम्मी उठी हुई थी, तो हमने बोला अम्मी प्लीज़ आप ना प्लीज़ गरम करके दे दें जो भी खाना वगैरह देना है भाई को। और यहाँ इस टाइम तक मैं अपना हाथ धो चुकी थी। आप लोग बताइएगा कलर कैसा लगा। <laughs> माशाल्लाह।
कलर अच्छा आया था और मतलब धोने की तो फ्रेश फ्रेश धुला हुआ है अभी। धोने की थोड़ी देर के बाद, कुछ घंटे बाद हवा लगती है ना, तो mehndi का कलर जो है ना डार्क हो ही जाता है, तो इस तरह से हो जाता है।
हम्म।
खैर यहाँ पे ज़ोया मेरी mehndi लगा रही है और मुझसे मुझसे शिकायत कर रही थी कि यार मैं अपने हाथ पे जो mehndi लगाती हूँ, मतलब ज़ोया जो खुद अपने हाथ पे लगाती है तो वो इतनी फिनिशिंग से नहीं लगती है, बनस्बत आप दूसरे के लगाओ तो ज़्यादा अच्छे से और बारीक mehndi लग लग जाती है। तो मुझसे कह रही थी कि यार अपिया तुम मेरे mehndi नहीं लगा सकती हो ना।
हम्म ये तो है। <laughs> नहीं पता है क्या, अ, असल में इस बार हुआ ये कि एक तो मैं रिकॉर्ड भी कर रही थी mehndi, ठीक है, मुझे ये ख्याल रख, रखना था कि वो वीडियो में कैप्चर हो, सही है।
<laughs> हाँ, वो नज़र भी आए देखने वालों को ना।
अगर मैं पूरा, हाँ अगर पूरा ही हाथ में कवर कर लेती ना तो फिर ना वो सही से आप लोगों को डिज़ाइन भी नहीं दिखता और mehndi भी नहीं दिख पाती, तो फिर बड़ा एहतियात से लगानी पड़ी। उसमें ना मुझे लग रहा था कि मैं मुझसे ना काफ़ी मोटा मोटा सा डिज़ाइन लगा, मेरे हिसाब से।
हाँ खैर मेरे तो अच्छी लगी गई थी mehndi ना हाँ।
हाँ बहुत ही अच्छी लगी माशाल्लाह से। अपिया का हाँ देखेंगे कलर अभी आगे आप देखिएगा।
अच्छा हाँ।
अच्छा ये है नेक्स्ट मॉर्निंग और सबसे पहले मैंने बोला जल्दी से पहले चूल्हा साफ़ करूँ क्योंकि फिर बहुत सारी कुकिंग करनी है, बहुत सारे काम करने हैं, तो काम ज़्यादा होते हैं ना तो फिर जल्दी जल्दी स्पीड दिखानी पड़ती है।
अच्छा सुबह उठ के मैंने यखनी चेक करी तो पता नहीं यार गोश्त कैसा आया था इस बार पुलाव के अंदर ना, तो मैं तो सेटिस्फाई नहीं हुई थी। तो उसका ना गोश्त गला हुआ ही नहीं था, वो उतना ही वो बिल्कुल ऐसा लग रहा था कच्चा ही है। फिर मैंने उसको दोबारा पकने के लिए रख दिया और यहाँ पे ये मैंने जेली और ये सेवइयाँ वगैरह निकालनी थी, निकाल ली थी इसको पकाने के लिए, ताकि जेली जेली इसको मैं पका के रख दूँगी ठंडा करने के लिए और सेवइयों को भी पका लूँगी। अच्छा सुबह का टाइम ऐसा होता है जल्दी जल्दी हम दोनों ने तो बैठ उठ के जल्दी से नाश्ता वगैरह किया। बाद में हमारे यहाँ होता ये एक एक करके ये लोग उठते रहते हैं, जैसे कि भाई ये लोग उठते रहते हैं, निहाल अलग नाश्ता करता है, भाई अलग नाश्ता करते हैं, मतलब अलग अलग टाइप का, तो इनको अलग अलग देना होता है, तो उसमें ना टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट होता है, मोस्टली ऐसा होता है ना।
हम्म। हम्म। बहुत ज़्यादा। सुबह का टाइम तो ऐसे ही बिज़ी जाता है क्योंकि कभी निहाल के लिए कुछ अलग बना रहे हो, कभी भाई अगर देर से उठे हैं तो उनके लिए अलग कुछ बना रहे हो, और अगर हमें कुछ अलग से कुकिंग करनी है ना तो उसके लिए टाइम अलग जा रहा होता है।
हाँ तो खैर उन लोगों को भी हमने जल्दी से फारिग करके और उसके बाद ये होता है कि किचन सिमटा हुआ हो तो आपका जल्दी जल्दी काम हो जाता है, फिर क्योंकि वो दोबारा से फैलना होता है।
हम अपने कामों में लगे।
अच्छा यहाँ पे हमारी सवैयाँ पक गई थी और जेलीज भी मैंने बॉईल करके पक के पका के रख दी थी उधर फ्रिज में ना ठंडा करने के लिए।
हम्म। हम्म।
यहाँ पे मैंने सोचा जल्दी से मैं ना क्या कहते हैं ये चढ़ा दूँ प्याज फ्राई करने के लिए। अच्छा यहाँ पे बना रही हूँ कढ़ाई, तो आज हम लोगों ने सोचा था हम कढ़ाई बनाएंगे। अम्मी ने प्याज कट करके रख दी थी ताकि मुझे आसानी हो प्याज काटने में, तो इसको मैं गोल्डन ब्राउन कर लूँगी।
काटने में नहीं, फ्राई करने में।
हाँ फ्राई करने में आसानी हो, तो इसको मैंने गोल्डन ब्राउन करके टिश्यू पेपर पे निकाल लिया। अच्छा मुझसे किसी ने कहा था, कमेंट करके बताया था किसी ने कि टिश्यू पेपर पे निकालने के बाद इसको अगर आप फ्रीज़र में रख देंगी तो प्याज अच्छी तरीके से चूरा हो जाती है, जो कि वो एक प्रॉब्लम थी मैंने डिस्कस की थी कि यार प्याज चूरा नहीं होती है। तो उधर दो तीन लोगों ने ये टिप बताई थी, तो मैंने सोचा चलो आज इस्तेमाल करके देखते हैं ये वाले टिप को। तो मैंने प्याज आगे हम दिखाएंगे आगे क्या होगा।
आगे दिखाएंगे अभी। हाँ अभी दिखाएंगे अभी दिख...
तो खैर यहाँ पे मैंने जिस ऑयल के अंदर मैंने प्याज को फ्राई किया था उसी ऑयल के अंदर मैंने चिकन डाल दी।
प्याज को फ्राई किया था।
ए वन के जी के बराबर चिकन है। और ये पता नहीं क्या होता है, आ, मतलब अब्बू ये लोग लेने जाए ना, वो इतने छोटे छोटे से पीस कर देते हैं चिकन के, मुझे बड़ी चिढ़ आती है कि यार अगर आपसे एक किलो लिए तो नॉर्मल साइज़ की बोटियाँ करो, इतनी छोटी छोटी कर देते हैं, क्योंकि चिकन के अंदर की हड्डियाँ ज़्यादा होती हैं ना, और अगर कोई एक बंदा एक पीस निकाले तो उसके अंदर बोटी तो मिलेगी नहीं, हड्डी हड्डी मिलेगी।
हम्म।
तो मुझे बड़ी चिढ़ आती है इस तरह की चिकन से ना। आप लोगों को आती है कि नहीं आती? क्योंकि मैं तो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कटवाती हूँ, अब ये लोग खैर खामोश हो जाते होंगे। अच्छा यहाँ पर मुझे ना कढ़ाई बहुत जल्दी जल्दी से बनानी थी, तो मैंने जोया से कहा कि मुझे एक काम करो, तुम ना टमाटरों को ना इसके अंदर ना चॉप करके दे दो बिल्कुल बारीक, क्योंकि वैसे साबुत डालो या आप चॉप करके डालो उसने तो पेस्ट ही बनना है ना, तो ज़रूरत क्या है कि क्या कहते हैं साबुत डाल लेंगी ना, फिर उसमें टाइम बहुत वेस्ट होती है।
मतलब मोटा मोटा डालने की, हाँ।
हाँ मतलब वो एक के दो करके डालते हैं ना इस तरह से। तो मैंने इधर जोया से बारीक करवा लिया था, उधर मैंने चिकन को फ्राई कर लिया था।
हम्म।
चिकन को मैंने सोचा अच्छी तरीके से फ्राई कर लूँ थोड़ा ना ढाबा स्टाइल में बनाते हैं, लेकिन ढाबे वाले ना प्याज नहीं ऐड करते, ये हम लोग ऐड करते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ ग्रेवी वाला खाना खाया जाता है, बगैर ग्रेवी के खाना नहीं खाया जाता। मतलब खाली आप टमाटर की ग्रेवी बना के दे देंगे ना तो कभी भी नहीं खाएंगे, ये इन लोगों को पसंद नहीं आती है हमारे घर के मर्द हजरात को, तो इसी तरह बनता है हमारे यहाँ।
हाँ। वो कहते हैं कि हमें खाली गोश्त नहीं खाना भाई, इसके अंदर ग्रेवी कहाँ है, सालन कहाँ है, जब तक हाँ।
हाँ, रोटी से खाना है तो फिर आपको ग्रेवी तो चाहिए। अच्छा, जब ना चिकन जो है हमारा अच्छे से फ्राई हो गया, तकरीबन पाँच से छः मिनट मैंने अच्छी तरीके से फ्राई किया था। फिर उसके बाद इसके अंदर मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया था टू टेबल स्पून के बराबर, और इसको मैंने और थोड़ा सा पकाया। उसके बाद मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी टमाटर। अच्छा, टमाटर थे चार अदद बड़े साइज़ के, वो ऐड कर दिए हैं इसके अंदर। और इसको मैं क्या करूँगी, कवर करके पकने के लिए छोड़ दूँगी। टमाटर के पानी में ही ना चिकन जो है वो अच्छे से गल जाएगा, तो ऊपर से पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है और उससे टाइम भी बच जाता है। तो मीडियम फ्लेम पे इसको पकने के लिए छोड़ दीजिएगा, बेचारी ने खुद ही निकल जाना है, सही है, टेंशन फ्री हो जाइएगा, फिर दूसरे काम करेगा।
हाँ, और इतने बाकी काम, हाँ इतने बाकी काम कर लेगा।
हाँ, तो इस तरह से तो ना स्टेप बाय स्टेप करके काम करो तो जल्दी जल्दी से काम भी निपट जाते हैं। इतने ये पक रहा था, हमने सोचा हम अपना lab e shireen जो है ना उसको फिनिश कर लेते हैं। अच्छा, lab e shireen ना तो मैंने रात में ही इसका जो कस्टर्ड रखा था ना, आ, क्या कहते हैं, काउंटर पे छोड़ा था, तो क्या हुआ था ऊपर एक लेयर जम जाती है कस्टर्ड की ना, तो मैंने रात में ही हटा ली थी और वो हमने खा भी ली थी, मोटी वाली लेयर जो बलाई आप कह लें उसकी जम जाती है। तो क्या कहते हैं, इसको डिस्कार्ड नहीं किया करें, बड़े मज़ेदार होती है, इसको खा लिया करें।
वही तो असल जायका देती है यार।
और वो उसको हम कस्टर्ड में ऐड नहीं करते, क्योंकि अगर आप उसको तोड़ेंगे ना तो मोटे मोटे से लम्स बन जाते हैं जो मुंह में आए ना तो थोड़े से ना आप कह रहे हैं थोड़े नागवार से गुजरते हैं, अच्छे नहीं लगते, तो मैं उसको हटा लेती हूँ हमेशा। फिर उसके बाद मैंने इसको फ्रिज में रख दिया था। अब मैंने एक बड़े से बाउल के अंदर निकाल लिया है कस्टर्ड को, इसको मैंने अच्छी तरीके से हैंड विक्स की मदद से इसको अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया, ताकि इसके अंदर ताकि इसके अंदर कोई वो ना जाए, मतलब कोई लम्स ना रहे ना। और उसके बाद मैंने इसके अंदर क्रीम ऐड कर दी है। अच्छा, क्रीम के अंदर से, क्रीम का जो एक पैकेट है ना उसमें से सिर्फ मैंने टू टेबल स्पून के बराबर ही क्रीम बचाई थी, क्योंकि वो मुझे कढ़ाई में ऐड करनी थी। मैंने कहा थोड़ा सा ना ट्विस्ट देंगे कढ़ाई को, ज़रा सा क्रीम ऐड कर देंगे, तो वो पूरा पैकेट में से निकालो तो पूरा पैकेट ज़ाया हो जाता है, इस वजह से मैंने इसी में से बचा ली थी, कंजूसपना किया थोड़ा सा।
<laughs> नहीं, कंजूस पने की बात नहीं।
और ये कंडेंस मिल्क मैंने ऐड कर दिया क्योंकि मैंने मीठा जो है कस्टर्ड के अंदर कम ही डाला था, और lab e shireen के अंदर ना मैं थोड़ा सा मीठा कम ही रखती हूँ, क्योंकि अब फ्रूट्स का भी ना अपना टेस्ट होता है, अपनी मिठास होती है, टेस्ट नहीं होता सॉरी, अपनी मिठास होती है, तो उसका ख्याल करते हुए ना इसके अंदर चीनी ऐड करनी चाहिए। तो देखिए मैंने इन दोनों चीज़ों को मिक्स कर दिया, सवैयों को हमने छान लिया था अच्छी तरीके से।
ये कलरफुल पास्ता है, अब ये सवैयाँ सवैयाँ बोल रही हैं।
हाँ, सवैयाँ लिखा हुआ होता है इसके ऊपर,
हाँ, लेकिन कलरफुल पास्ता है तो इसको बॉईल कर लिया था। और इसको ना एटी परसेंट कुक किया करें, क्योंकि कस्टर्ड में जाने के बाद भी ना वो थोड़ा सा सॉफ्ट तो होता ही होता है।
क्योंकि मॉइस्चर ना वो सक करते हैं करता है, तो इस वजह से वो सॉफ्ट हो जाती है, फिर वो मैशी मैशी होने लगती है, तो वो अच्छी नहीं लगती मुंह में जाके। अच्छा, यहाँ पे ना जोया स्पीड में देखें कितनी इतनी स्पीड में आप लोग काट भी नहीं सकते जैसे जोया कर रही है
<laughs> नहीं जी, फॉरवर्ड की हुई सबको पता है।
और जैसे मैं काट रही हूँ, आप देखें आप लोग काट सकते हैं, फॉरवर्ड किए हुए हमने वीडियो को।
<laughs> अच्छा मैं बता देती हूँ।
<laughs>
<laughs> वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। अच्छा खैर मैं बता देती हूँ, ये ग्रेप्स को सिर्फ जो लंबे लंबे वाले ग्रेप्स थे ना, हाँ बाकी ऐसे ही डाल दी
मतलब जो थोड़े बड़े साइज़ के थे ना उनको ज़ोया ने कट किया था, बाकी ऐसे ही डाल दिए थे। और यहाँ पे एप्पल्स जो हैं वो हमने लिए थे, सॉफ्ट वाले मंगवाए थे, इसमें हार्ड वाले नहीं ऐड कीजिएगा, वो अच्छे नहीं लगते, क्योंकि कस्टर्ड के अंदर सारी चीज़ें सॉफ्ट डली हुई हैं, मतलब बनाना भी सॉफ्ट है और अंगूर भी जो है वो भी सॉफ्ट रहेंगे, तो इसलिए एप्पल का भी जो है ना वो टेक्सचर थोड़ा सा सॉफ्ट वाला होना चाहिए, कड़क वाला नहीं होना चाहिए।
हम्म।
अगर आप वो कड़क वाला ऐड कर देंगे ना तो फिर वो खाने में मज़ा नहीं आएगा।
जैसे वो खट्टे वाले सेब होते हैं ना, वो बिल्कुल भी ऐड नहीं कीजिएगा, मीठे वाले सेब ऐड कीजिएगा।
हाँ, वो ग्रीन वाले नहीं ऐड कीजिएगा, आजकल वो येलो और ग्रीन वाले जो आ रहे हैं ना, तो हमें हम खाने में वही खाते हैं, लेकिन ना ये कस्टर्ड के लिए मैंने मंगवाए थे।
हाँ हमें पसंद वही हैं जबकि।
अच्छा, ये कढ़ाई के सारे मसाले हैं जिसके अंदर कुटी हुई लाल मिर्च है, थोड़ी सी पिसी हुई लाल मिर्च है, ज़ीरा पाउडर है, हल्दी पाउडर, नमक है, ब्लैक पेपर पाउडर है, ठीक है, ये सब चीज़ें ऐड की हैं। और ये मैंने ज़ीरा पाउडर था बीच में।
ये क्या है बीच में? ये ज़ीरा पाउडर है। अच्छा,
अच्छा, इधर ना जो टमाटर जो हैं वो कुछ ज़्यादा ही पक गए थे, क्योंकि मैं उसके अंदर काम कर रही थी, तो इसका पानी बिल्कुल ही खुश्क हो गया था और भुन गया था बहुत अच्छे तरीके से। नहीं तो थोड़ा सा पानी होना इसके अंदर तो फिर आपको अलग से पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। खैर ऑयल वगैरह ऊपर आ चुका है और ये बहुत अच्छे से भुन चुके हैं, तो मतलब इसके अंदर मसाला भूनने की ना गुंजाइश नहीं रही थी, तो मैंने इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड किया था, तकरीबन टू थ्री टेबल स्पून के बराबर। और उसके बाद मैंने ये ऐड किया था, क्या कहते हैं, मसाले ऐड किए थे।
मसाले,
मतलब इतनी भी गुंजाइश नहीं थी कि इसके अंदर ये मैं मिक्स कर रही हूँ ना कि चमचा भी चला जाए, चला लिया जाए, क्योंकि पूरे भुन चुके थे टमाटर ना अच्छी तरीके से।
चमचा चलाने वाली
यही फ़ायदा होता है जब आप दूसरा काम कर रहे होते हैं तो। <laughs> हाँ, तो खैर इसके अंदर मैंने ये ऐड कर दिया।
बनाई अच्छी हो जाती है इन शॉर्ट ना।
अच्छा, प्याज को मैंने ना रख दिया था फ्रीज़र के अंदर, इसमें से मैंने थोड़ी सी प्याज निकाल ली है, क्योंकि प्याज मुझे थोड़ी ज़्यादा लग रही थी तो मैंने इसलिए थोड़ी सी निकाली, तकरीबन दो डली के बराबर प्याज ना। अब बाकी प्याज को मैंने चूरा किया तो ये आराम से चूरा हो गई, क्योंकि इसको मैंने फ्रीज़र में रखा था और ये बहुत ज़्यादा कड़क हो गई थी। तो मतलब जो टिप हमें दी गई थी ना वो कारामद टिप थी और मैंने उसको यूज़ भी किया और आप देख लें इस तरह से चूरा हो गया। अक्सर कोरमे में ये प्रॉब्लम आती है ना कि प्याज नहीं पिसती, मतलब चूरा नहीं होती, और आप चूरा करके डालें, बिरयानी में भी चूरा करके ही डाली जाती है प्याज। मैं आपको बताऊं जो दिल्ली वाली बिरयानी होती है ना, वो मैंने खैर अभी तक सिखाई नहीं है, अब सिखा दूंगी, अब मुझसे पहले मेरे मुंह से निकल के कोई और ही सिखा देगा, लेकिन मैं कोशिश करूंगी अपना स्टाइल आपको लोगों को ज़रूर बताऊं।
<laughs>
जो ख़ास दिल्ली वाली खुशबूदार या आप कह लें ज़ाफ़रानी बिरयानी जिसे कहा जाता है, वो वाली बिरयानी में भी ना प्याज इसी तरह, हाँ।
अब तो पहचान ही गए होंगे। हाँ, कॉपी वाले लोग <laughs> फौरन डालेंगे जाफरानी बिरयानी, ओहो दिल्ली वाली बिरयानी जा रही है, वही जा रही है।
<laughs> हाँ, तो सादी दिल्ली वाली बिरयानी जो होती है ना, वो वाली मैं आपको बनाना सिखाऊंगी।
<laughs>
उसके अंदर भी प्याज इसी तरह से चूरा करके डाली जाती है, जो कि उसका उसकी जो खुशबू होती है ना, क्योंकि उसमें मसाले वगैरह तो कोई जाते नहीं है, बहुत अच्छी होती है, बहुत जायकेदार होती है, मुझे बहुत अच्छी लगती है, कभी ज़रूर सिखाऊंगी।
हम्म
अच्छा, प्याज को मैंने चूरा करके ऐड कर दिया है इसके अंदर ना, उसको पीसा नहीं मैंने, तो ना आप कह लें कि स्टेप हमारा बच गया।
हम्म पीसना नहीं पड़ा ना, वो डायरेक्ट बस चूरा करके कर
नहीं तो होता क्या है, जब हम पानी डाल के प्याज को पीसते हैं ना, और तो फिर उसके अंदर उसको खुश्क करने में टाइम लग जाता है ना हमें। अब देखिए पानी डाल के पीसा तो नहीं था, मसाला मेरा ऑलरेडी पिसा हुआ था, तो सॉरी भुना हुआ था, तो उसके अंदर पानी की बिल्कुल भी कोई गुंजाइश नहीं थी।
भुना हुआ था।
इस वजह से मुझे ऊपर से थोड़ा सा पानी ऐड करना पड़ा। तकरीबन मैंने एक कप पानी ऐड किया था और उसके बाद ताकि ये जो प्याज है हमारी ना, जो थोड़ी बहुत नज़र भी आ रही है वो भी ना अच्छी तरीके से गल जाए, तो इस हाँ घुल जाए और गल जाए ना, तो इसलिए मैंने इसके अंदर पानी ऐड करके और इसको मैंने पकने के लिए छोड़ दिया था।
घुल जाए।
अच्छा, फ्लेम मैंने ना इसकी पूरी की एक ही रखी थी, मतलब ये मीडियम फ्लेम पे ही पक रहा था, ज़्यादा हाई फ्लेम पे मैंने नहीं पकाया था इसको, और एक ही फ्लेम पे पकता रहा था। देखिए सारे फ्रूट्स हमने इसमें ऐड कर दिए, साइड पे वो तैयार भी हो रही है हमारी कढ़ाई, और इसको हम बस मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। और क्या कहते हैं, अच्छा मैं ना कस्टर्ड को ना थिक रखती हूँ, उसका रीज़न ये है कि अक्सर ऐसा होता है जब आप ना कस्टर्ड को अगर आप थिन रखें ना और फ्रूट्स ऐसे आ जाएं कि क्या कहते हैं उसमें फ्रूट्स जो है ना अपना पानी रिलीज़ करते हैं ना, तो कस्टर्ड जो है ना या lab e shireen जो होता है ना इतना पतला पानी हो जाता है, वो खाने में बिल्कुल भी मज़ा नहीं देता। तो इस वजह से सेफ़ साइड कस्टर्ड को थोड़ा थिक रखें, बाद में अगर आपको ज़रूरत महसूस हो तो आप थोड़ा सा दूध ऐड कर सकते हैं ऊपर से, लेकिन जब वो पतला हो जाए ना तो आप उसको थिक नहीं कर सकते, तो उधर आप फंस जाते हैं, तो वो अच्छा नहीं लगता है। अच्छा, प्याज जो है हमारी अच्छे से मतलब मैशी सी हो गई थी और अच्छे से पक गई थी। और उसके बाद फिर क्या करेंगे, हम इसके अंदर ऐड करेंगे हरी मिर्चें और क्या कहते हैं अदरक ऐड करेंगे। और मैंने ज़ीरा और साबुत धनिया को कूट लिया था क्योंकि उसकी खुशबू इसके अंदर बहुत अच्छी आती है कढ़ाई के अंदर ना, आप लास्ट में डाल दें, नहीं तो मैं इसके अंदर ना वो भी ऐड करती हूँ, क्या कहते हैं ब्लैक पेपर पाउडर भी ऐड करती हूँ, लेकिन मैंने स्टार्ट में ही ऐड कर दिया था, इसलिए मैं अभी दम पे नहीं ऐड करूँगी।
हम्म।
और गरम मसाला वगैरह नहीं ऐड करिएगा, उसकी खुशबू अच्छी नहीं लगती इसके अंदर, कढ़ाई के अंदर ख़ास करना। मैं थक गई बोल बोल के।
तो खैर हाँ, आप ये थक गई हैं, कोई बात नहीं, मैं कंप्लीट कर देती हूँ। यहाँ पे आपके ने धनिया और ज़ीरा पाउडर मतलब जो कूट के डाला था वो इसमें ऐड कर दिया है। अब इसको थोड़ा सा बस मिक्स करेंगी और उसके बाद हल्का सा थोड़ा सा बिल्कुल यूं ही सा पानी डाल के ना इसको बूंदों पे रख देंगी, मतलब दम वाली आंच पे रख देंगी पाँच मिनट के लिए, ताकि इसमें ना जो ये आखिर में हमने चीज़ें डाली है ना, मतलब हरी मिर्चें, अदरक और धनिया और ज़ीरा डाला है ना, तो उसकी खुशबू अच्छे से आ जाए कढ़ाई के अंदर और हमारी मज़ेदार सी कढ़ाई रेडी हो जाएगी। और फिर बस हमने तैयारी शुरू कर दी थी कि और भी दूसरे काम हो रहे थे ना। अच्छा हाँ सॉरी मैं भूल गई, अपने ने लास्ट में जो बचा के रखी हुई थी ना क्रीम दो टू टेबल स्पून के बराबर, वो भी अपने ने ऐड कर दी थी और अपने ने उसके बाद इसको मिक्स कर दिया था अच्छे तरीके से।
मिक्स करने के बाद मैंने इसके अंदर पानी ऐड किया था। अच्छा, पानी आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं जितनी आपको ग्रेवी रखनी है। मुझे थोड़ी थिक ग्रेवी ही रखनी थी क्योंकि कढ़ाई के अंदर पतला अच्छा नहीं लगती है, वो ज़रा भुनी हुई अच्छी लगती है, लेकिन फिर भी मसाला होना चाहिए, बिल्कुल ड्राई नहीं पसंद।
हम्म।
हम लोगों को नहीं पसंद, आप लोगों को पसंद हो, पसंद बोला था मैंने, अच्छा बोल बोल के ना, हम लोगों को नहीं पसंद।
पता
अगर आप लोगों को पसंद हो तो मतलब अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी नहीं अच्छी लगती तो आप प्याज की क्वांटिटी कम भी कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। प्याज वैसे मैंने बताई नहीं थी, अम्मी ने चार डलियाँ ली थी प्याज की, भी बता रही हूँ मैं टोटल ना, उसको अम्मी ने कट करके रख दिया था, लेकिन वो भी मैंने सारी नहीं फ्राई की थी, उसमें से भी बचा ली थी।
टोटल। हाँ
अच्छा, यहाँ पे देखिए मैंने आधा कप पानी ही ऐड किया है और इसको मैं मिक्स करूँगी और रख दूँगी इसको दम पे तकरीबन पाँच मिनट के लिए, दम वाली आंच पे। ऊपर ऑयल आ जाएगा, उसके बाद बस कढ़ाई रेडी है, उसको आप एंजॉय करें।
हम्म और ये तकरीबन हमारा ये वाला यहाँ तक का काम हमारा हो गया था, दो सवा दो बजे तक हमारा ये काम हो गया था। और हमारा ये था कि हमें ना शाम तक ज़ाहिर है असर की नमाज़ तक ना niyaz देनी थी, तो ये सारे काम अपने निपटाने थे। और देखिए बस थोड़ी देर के बाद इसमें आ गया था दम, और ये बिल्कुल बूंदों वाली आंच पे पक रहा था और इतना ज़बरदस्त खुशबुएँ आ रही थी, ज़बरदस्त वाली। लेकिन हमने खाना उस वक्त नहीं खाया था क्योंकि हमें वेट करना था और niyaz के बाद ही ज़ाहिर है खाना खाना था। और ये रेडी हो गई है। अब ना आप ये ना आपको लाइट थोड़ी कम करके दिखाएंगी, तो मैंने बोला ज़रा दोनों लाइट में पता चल जाए इसका कलर कैसा लग रहा है, खूबसूरत सा।
अच्छा, इसकी ग्रेवी देख लें कितनी थिक है, और चूल्हा बंद करने के बाद और मज़ीद थोड़ी सी थिक हो जाएगी।
हम्म।
तो वो पानी आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ऐड कर सकते हैं, कम ज़्यादा जैसे आपको पसंद हो ना। और स्पाइस लेवल भी आप लोग अपनी फैमिली के मुताबिक ऐड किया करें, क्योंकि हम लोग तो बहुत स्पाइसी खाते हैं ना, इसलिए।
हम्म।
तो बस ये रेडी हो गई है। और अब आ जाते हैं हम pulao की तरफ। तो pulao के लिए मैंने ये गरम मसाला ले लिया था, ड्राई वाला, साबुत वाला गरम मसाला ले लिया था, नमक ले लिया, जायफल जावित्री का पाउडर है, कुटी हुई लाल मिर्च है, ज़ीरा है, तेज़ पत्ते हैं, काली मिर्च है, लौंग है, काली इलायची है और दालचीनी है। अच्छा, ये मैं बना रही थी, थोड़ा मसाले वाला बना रही थी pulao, तो मैंने सोचा मैं आज इस बार थोड़ा सा डिफरेंट सा बना लूँ।
हम्म।
अच्छा, स्टार्टिंग में वैसे तो हमें प्याज फ्राई करनी चाहिए, लेकिन मैंने ये ऐड कर दिया क्योंकि मैंने प्याज फ्राई हुई हुई पहले से ही अलग कर ली थी, तो इस वजह से थोड़ा सा टाइम मेरा ना सेव हो गया, आप कह लें चालाकी, चालाकी नहीं, इस तरह से अच्छा हो जाता है और टिप कह सकते हैं, हाँ।
<laughs> चालाकी नहीं, टिप कह सकते हैं, चालाकी नहीं है।
तो खैर
तो खैर अब ये अब ये ज़रा सा भूनेंगी, उसके बाद इसमें ऐड कर देंगी लहसुन अदरक का पेस्ट। अब ये कितना ऐड किया था तकरीबन?
तकरीबन थ्री टेबल स्पून के बराबर ऐड कर दें, क्योंकि pulao के अंदर लहसुन अदरक का ना बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होना चाहिए, तभी इसमें जायका आता है। अच्छा, एक और चीज़ मैं बता दूं, मैंने ना बोटियाँ अलग कर ली थी जब वो गल गई थी, और यखनी अलग कर ली थी। उसे मैंने छाना नहीं था, लेकिन उसके अंदर से जो वो मोटी मोटी सी चीज़ें थी ना वो मैंने सारी हटा दी थी, जैसे कि क्या कहते हैं उसको, पोटली हटा दी थी, उस पर पानी डाल के और उसको स्क्वीज़ करके सारे जूसेस उसके निकाल लिए थे।
जो पोटली थी वो हटा दी थी।
इसके अलावा लहसुन जो था ना, जो साबुत हमने बंच डाला था लहसुन का, उसको भी मैंने स्क्वीज़ करके बोटियों के ऊपर ही सारा उसका जो लहसुन था निकाल लिया था, उसको वेस्ट नहीं किया था। बाकी जो पीसेस जो थे, थे ना वो मैंने फेंक दिए थे, जो मोटा मोटा उसके अंदर था।
हम्म।
तो बस उसको मैंने अलग करके रख दिया है। यहाँ पे मैंने दो अदद टमाटर ऐड कर दिए हैं और ये, ये मोटे मोटे चॉप हुए हुए टमाटर हैं। और इसके बाद मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी हरी मिर्चें, क्योंकि मुझे ये सब चीज़ें ऐड करनी थी इसके अंदर। अच्छा, इस बार ना क्या हुआ, एक pulao का अच्छा मज़ेदार सा गोश्त होता है ना, तो ये वाला गोश्त नहीं आया था, वो मैंने लास्ट मोमेंट पे बना, मंगाया था अब्बू से। पहले मैंने सोचा था मैं चिकन का pulao बनाऊंगी, लेकिन मैंने सोचा बीफ का बना लेती हूँ क्योंकि अब्बू शौक़ से खाते हैं। अब इसमें क्या हुआ पता नहीं क्यों इतनी छोटी छोटी बोटियाँ टूट गई थी इसकी, और ये गोश्त काला हो गया था ना। मैंने, मुझे लगा ये शायद भैंस का गोश्त था, गाय का गोश्त नहीं था, क्योंकि भैंस का गोश्त जो होता है ना वो काला हो जाता है, उसमें कोई ज़्यादा कोई जायका होता भी नहीं है। तो आज यही हुआ, तो मैं इससे सेटिस्फाई नहीं हुई थी, इसमें ना ना कोई ख़ास जायका नहीं था। एक ना pulao का जो एक अपना टेस्ट होता है, अपना फ्लेवर होता है, उस तरह का नहीं बना था।
हम्म।
लेकिन खैर रेसिपी अच्छी है, आप लोग इसी रेसिपी से बना लेगा। हमारे गोश्त में रह गया था, मैंने बता दिया आपको पहले से कि वो गोश्त थोड़ा सा इस तरह का था।
हम्म।
अच्छा, इसके अंदर अब मैंने चावल ऐड कर दिए, मैंने पहले से भिगो के रखे हुए थे तकरीबन सेवन फिफ्टी ग्राम्स के बराबर। जितना गोश्त था उतने ही चावल लिए थे मैंने।
और वो मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया। बस नॉर्मली जिस तरह हम चावल बनाते हैं उस तरह से बना लेंगे। और जो नए
मतलब पुलाव बनाते हैं उसी तरीके से बना लेंगे।
हाँ जिस तरह से हम पुलाव बनाते हैं उस तरह से बस ये पक जाएगा।
हम्म।
इसको मैं पकने के लिए छोड़ दूँगी और इसमें मैं थोड़ा सा पानी और ऐड करूँगी, मुझे कम लग रहा था। पानी हमेशा बस एक इंच ऊपर होना चाहिए चावलों से, ताकि वो सही रहे।
चावलों से हम्म।
और जो लोग एक्सपीरियंस वाले लोग हैं उनको तो खैर अंदाज़ा होगा।
हाँ जी बिल्कुल अंदाज़ा होगा।
तो बस इसको मैं थोड़ा सा कवर करके छोड़ दूँगी, थोड़ा सा खुला पकने के लिए छोड़ देंगे। 10 से 15 मिनट में इसके जो पानी है ना वो थोड़ा सा सूख जाएगा और उसके बाद फिर हम दम पे रख देंगे चावलों को। तो ये भी हमारा रेडी हो गया था।
और जब तक वो हाँ रेडी हो गया था आ, मतलब वो पकने के लिए रखा था उसके बाद मैं आ गई थी इधर प्रेस करने के लिए और मैं दिखा रही थी कि अम्मी का सूट है। अम्मी का जो ना रेड वाला सूट था ना अम्मी ने बोला मेरा यार अभी दिल नहीं चाह रहा।
उन्होंने कहा मैं रेड नहीं पहनूंगी, मैं ये वाला पहनूंगी। ये भाई ने गिफ्ट दिया था अम्मी को और ये सिला हुआ रखा हुआ था।
<laughs> हाँ। सिलावा रखा हुआ था बिल्कुल न्यू था तो अम्मी ने बोला ये मैंने कभी नहीं पहना तो ये आज मैं पहनूंगी और इसका कंट्रास्ट मुझे बहुत पसंद है। अम्मी का जो सूट का कंट्रास्ट है ये मैं आपको दिखा रही थी और उसके बाद फिर मैं दिखा दूंगी अपना सूट जैसे आप लोगों आप लोगों को हम मैंने कहा था कि आप लोगों को दिखा देंगे जी अपना सूट और इस तरह का सूट है। एक मिनट रुके पहले <laughs> दुपट्टे वगैरह रख के आने दें।
<laughs>
फिर उसके बाद मैंने आप लोगों को ना शर्ट दिखा दी थी, मैंने बोला चलें आपको दिखा देती हूँ। और सिंपल सा गला रखवाया है, कोई कुछ नहीं, क्योंकि मुझे गर्मी बहुत लगती है बहुत ज़्यादा और खुला सूट सिलवाया था, मुझे फिटिंग के सूट बिल्कुल भी नहीं पसंद। और हाँ।
यार एक तो गर्मी, ऊपर से आप फिटिंग के कपड़े पहन लें तो चुपके वो अजीब ही लगता है और किचन विचन में आपसे काम नहीं हो सकता अगर आप इतने फिटिंग के कपड़े पहन लें। तो मैं तो वैसे भी कुर्तियों में बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल रहती हूँ, खुली डुली जो कुर्तियाँ होती हैं ना आपके लिए बिल्कुल सही रहती हैं।
हम्म बिल्कुल भी। और ज़्यादातर हम ना जैसे ये कुर्तियाँ मिलती हैं ना हम उसी तरह से सिलवाते हैं ताकि वो थोड़े खुले रहें और आप कंफर्टेबली ना अपने काम कर सकें। मुझे बहुत उलझन होती है कि ना वो बहुत चुपके चुपके सूट पहनने पे बहुत ज़्यादा उलझन होती है। खैर हम्म।
यार वो बुरा भी लगता है। खैर यहाँ पे बस ज़ोया अपने कपड़ों पे प्रेस कर रही है और हम लोग जब काम कर रहे होते हैं ना तो अपने ऐसा नहीं होता कोई एक बंदा एक, एक बंदे के ऊपर ही बर्डन डाला हुआ कि एक ही बंदे का नाम लिखा है उसी ने सारे कपड़ों पे प्रेस करनी है। सब जिस जिसको टाइम मिलता जाता है वो आता है अपने अपने कपड़ों को प्रेस करता रहता है।
हम्म।
तो कभी कभी होता भी है कोई एक बंदा कर लेता है अगर दूसरा बंदा बहुत ज़्यादा बिजी है। अभी सारे ही बिजी थे तो सबने क्या करा वो अपने अपने कपड़ों पे प्रेस कर ली। जैसे अम्मी ने अपने कपड़ों पे करी थी, ज़ोया ने अपने कपड़ों पे, मैं जब फ्री हुई तो मैंने अपने कपड़ों पे।
हाँ।
अच्छा यहाँ पे ये देखें ये चावल जो हैं हमारे ऑलमोस्ट 80% डन हो गए हैं और इसके ऊपर मैंने कपड़े का दम दे दिया था क्योंकि जब भी मैं पुलाव बना रही होती हूँ ना तो मुझे थोड़ा सा डर होता है चावल ख़राब ना हो जाए, क्योंकि चावल अगर ख़राब हो जाते हैं ना या नरम पड़ जाते हैं तो हमारे अब्बू जी नहीं खाते हैं, तो एक वो उनका रहता है।
हाँ बिल्कुल। हाँ जी तो इस चीज़ का ख्याल रखना पड़ता है कि पहले से कि नहीं भाई ये चावल ना नरम नहीं होने चाहिए, क्योंकि नरम चावल अब्बू को बिल्कुल भी पसंद नहीं आते, जबकि पुलाव अब्बू को बहुत ज़्यादा पसंद है।
हाँ।
और लेकिन पुलाव में ये मिस्टेक हो तो फिर वो बोलते हैं नहीं भाई मैंने नहीं खाना। <laughs>
हाँ वाकई वो नहीं खाते, पसंद ही नहीं करते खाना।
खैर फिर हुआ ये कि हमें लग गई भूख हल्की फुल्की सी, बहुत सही वाले, क्योंकि यार क्या टाइम हो गया था,
नहीं हल्की फुल्की नहीं, बहुत सही वाली लग रही थी। <laughs> इस टाइम तक हो गया था तकरीबन चार, हाँ असर नहीं, चार सवा चार हो चुके थे जब तक हम, हाँ हाँ वही हो रही थी और बहुत ज़्यादा भूख लग रही थी।
असर की अजानें हो रही थी ज़ोया, इतनी बजे होती है असर की अजानें ऑलमोस्ट।
<laughs> मुझे तो ना आंखें बंद हो रही थी, मैंने बोला अपिया प्लीज़ कुछ खा लेते हैं।
और मैं इसको कह रही थी तुम कुछ खा लो, एप्पल खा लो, कुछ खा लो, कह रही नमकीन वाली चीज़ की भूख लग रही है, मतलब जो पक रहा था उसी की भूख लग रही है।
<laughs> हाँ।
तो मैंने कहा चलो ठीक है फिर कुछ ना हल्का फुल्का सा बिस्किट खा लो। तो इसने कहा चलो ठीक है, ये ना रखे हुए थे बिस्किट्स ना, तो ज़ोया ने कहा चलो मैं ये खा लेती हूँ।
हम्म। और हम ना इसी तरह ना क्लिप लगा के रख देते हैं, अगर एक दो खाने हैं तो खाए, उसके बाद क्लिप लगा के रख देते हैं तो वो फ्रेश ही रहते हैं, और फिर दूसरे टाइम खाना है तो आप खा लें, और इस तरह सही रहता है।
हाँ।
और इसी तरीके से हम ना चिप्स भी रख देते हैं। समटाइम्स अपिया और मैं खा रहे होते हैं ना, अगर बड़ा पैकेट खोल दिया है तो फिर हम ना एक क्लिप लगा के रख देते हैं, काफ़ी ईजी हो जाता है यार इससे, बहुत ज़्यादा।
हाँ, मतलब जब खानी आप थोड़ी सी निकाल के खा सकते हैं। यहाँ पे अब मैं जब चावलों को दम लगा कर आ गई थी और मेरा काम ख़त्म हो गया था, मुझे ये था अब बस मैं नहाने चली जाऊँ ना, क्योंकि आप इतना काम कर कर के ना पसीनों में भीग जाते हैं बहुत बुरी तरीके से। तो यहाँ पे ज़ोया ने कहा चलो अपनी शर्ट दिखा दो, क्योंकि हमने दिखाई नहीं थी। मैंने कहा चलो ठीक है मैं दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपनी शर्ट दिखा दी और मैं अपने कपड़ों पर प्रेस कर रही थी। प्रेस करने के बाद मैंने सोचा मैं अपने बाकी काम जल्दी जल्दी से निपटा दूँ। तो यहाँ पे मुझे जेली वगैरह को मिक्स करना था अच्छी तरीके से, और ये भी देखना था इसके अंदर दूध वगैरह ऐड करना है कि नहीं करना lab e shireen के अंदर, कि वो थिक है कि नहीं है ना। अच्छा यहाँ पे जो हमारी जेली है ना, पता नहीं क्यों जमी नहीं थी, जबकि इसके अंदर मैंने सवा कप पानी डाल के ही जेली बनाई थी, और ये सेमी सॉलिड सी थी थोड़ी सी ना, तो फिर सिर्फ येलो वाली जेली ना, मतलब रेड वाली तो अच्छे से सेट हो गई थी, लेकिन येलो वाली पता नहीं क्यों एक और बार हुआ था पहले ना, और हमें समझ में नहीं आया था क्यों नहीं जमी।
सिर्फ येलो वाली। हम्म।
आप लोगों के साथ कभी हुआ है तो मुझे बताइएगा कमेंट करके। तो खैर ये जेली दोनों मैंने ना बहुत अच्छे से बारीक बारीक सी कर दी थी, और हाँ मिक्स हो जाए अच्छी तरीके से, बड़े बड़े पीसेस अच्छे नहीं लगते।
ताकि वो सब में मिक्स हो जाए अच्छे तरीके।
तो बस इसको मैंने मिक्स कर लिया। और यहाँ पे मैं ये देख रही थी कि कस्टर्ड हमारा काफ़ी थिक है, तो क्या किया था मैंने इसके अंदर थोड़ा सा दूध ऐड कर दिया था, तकरीबन आधा कप के बराबर, ज़्यादा नहीं ऐड किया था। अच्छा फल जो थे ना, फलों के फलों ने अपना जो आप कह रहे हैं रस निकाला ही नहीं था, निकाला नहीं था, गलत बोल रही हूँ, मतलब उतना जो एक रिलीज़ नहीं किया था, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है ना, आप फ्रूट चाट वगैरह बनाएं तो ना पानी पानी सा हो जाता है, और ये सेम चीज़ ना इशू होता है कस्टर्ड के साथ भी।
नहीं <laughs> मतलब रिलीज नहीं किया था। हम्म।
इस बार नहीं हुआ, पता नहीं क्यों ना क्यों नहीं हुआ, मुझे नहीं समझ में आया, शायद वो रस वाले फल नहीं थे इस वजह से।
वो हाँ वो रस वाले नहीं थे, या प्लम्प वाले, वो वो वाले होते हैं ना, गूदे वाले।
हाँ जैसे हम मैंगो वगैरह ऐड कर देते हैं या फिर हम पीचेस वगैरह ऐड कर देते हैं तो उसके साथ हो जाता है।
हम्म।
अच्छा यहाँ पे मैं निकाल रही थी एक डिश के अंदर, और बाकी जो क्या कहते हैं lab e shireen है वो बाकी हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, इसलिए मैंने ज़्यादा क्वांटिटी में बनाया था।
हाँ।
तो ये डिश वाला मैंने कहा था ये मैं इसको सजा दूँगी, घर के लिए रख देंगे, niyaz में शामिल कर देंगे, क्योंकि मैं niyaz की जो कोई चीज़ होती है वो मैं बाहर डिस्ट्रीब्यूट नहीं करवाती हूँ, हम घर में ही खा लेते हैं, मोस्टली ऐसे ही होता है।
घर के लिए रखेंगे।
और क्योंकि मुझे बहुत गर्मी लग रही थी, बहुत जल्दी थी जाने की, तो मैंने ऐसी रफली सा थोड़ी सी जो <laughs> जेली बचाई थी उसी से जो समझ में आया कर दिया। और बस मैंने कि ऐसा ऐसी ना राउंड सा बना दिया था, मतलब रेड जेली का, आप देखिए बस और कुछ नहीं।
<laughs> बस ये अपिया की हो गई डेकोरेशन।
हाँ ये मेरी डेकोरेशन हो गई महारत वाली, जो कि कोई नहीं कर सकता। <laughs> मैंने कहा मतलब जो समझ में आया वो मैंने कर दिया।
नहीं नहीं।
खैर, और क्योंकि जल्दी जल्दी हो रही थी और जल्दी जल्दी हम लोगों को काम करना था, अम्मी ने, क्योंकि अम्मी नमाज़ पढ़ने के लिए बैठ गई थी, तो नमाज़ पढ़ने के बाद वो सारी चीज़ें वगैरह पढ़नी होती है, तो इस वजह से अम्मी को तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट लगते हैं, तो इस वजह से ना हम लोग जल्दी जल्दी अपने काम करने लगे थे। और उसके बाद ज़ोया को मैंने कहा जल्दी से ड्राइंग रूम को सेट करो। वैसे तो खैर घर की सफाई वगैरह सारी हुई हुई थी, लेकिन क्या कहते हैं फिर ये होता है जब ये लड़के घर में होते हैं ना, भाई जब घर में होते हैं तो पूरा घर फैला हुआ होता है ना, सबके घरों का ये हाल होगा, मतलब अपनी शर्ट उतारी कहीं पे भी रख दी, कोई भी चीज़ नहीं, वो तो प्रेस रख कर करके रखे हुए थे।
हाँ, कोई नहीं, वो तो प्रेस करके रखे थे भाई ने।
यहाँ पे देखो ना तुम, रखी हुई थी उनकी ना शर्ट वगैरह, बनियान उतारा कहीं पे रख दिया, मतलब कहीं पे भी रखते हैं, कहीं पे भी।
हाँ, चीज़ें।
ये देखें पैंट रखी हुई है, तो ये निहाल और भाई का यही हाल है। और निहाल की बुक्स भी इसी तरह से फैली हुई होती हैं हर जगह पे ना, एक मेरे बर्तन भी फैले हुए होते हैं हर जगह पे।
हाँ, खाली भाइयों को ब्लेम ना करो।
तो खैर हाँ, मैंने अपने अपना भी बोल दिया कि मुझे पता है ना कि वो भी फैले हुए होते हैं।
हाँ। हाँ।
अच्छा, यहाँ पे हम ये चादर बिछा रहे हैंगे, ये गुलटेक्स की चादर है, कालीन नहीं है, लेकिन ऐसा लगता है जैसे कालीन है, उसी का प्रिंट है और बहुत खूबसूरत है ये ना।
लेकिन माशाल्लाह बहुत प्यारी है, बहुत प्यारी है।
तो खैर हमने ये बिछा ली थी ताकि हम दस्तरखान पे बैठ के सारी पूरी फैमिली, क्योंकि घर में थी और बहुत कम होता है ऐसा कि भाई भी साथ हो, हम लोग बैठ के खाना खा रहे हो, तो भाई भी थे घर पे ना। तो फिर यहाँ पर मैंने सोचा जल्दी से मैं शामी कबाब फ्राई कर लूँ, क्योंकि हम लोग पुलाव के साथ शामी कबाब खाते हैं। शामी कबाब मैंने दो से तीन दिन पहले ही बनाए थे, है ना।
हम्म, दो दिन ही तो हुए हैं।
हाँ, दो तीन दिन पहले ही बना लगे, हाँ दो दिन पहले ही बना के रख दिए थे शामी कबाब।
हाँ।
तो एक ये भी आसानी हो गई थी कि शामी कबाब तैयार हुए हुए रखे हुए थे, तो बस इसको मैंने फ्राई कर लिया। और शामी कबाब बहुत अच्छे बने थे, बस अब्बू को पसंद नहीं आया, उन्होंने खाती बोला सिल पे तो नहीं पिसे हुए ये शामी कबाब, मतलब बेइज्जती मार देते हैं वो लोग।
और देखिए देखिए पहचान गए हो ना कि सिल, जबकि उनके सामने बिल्कुल भी नहीं हमने पीसा, हमने बिल्कुल लेट नाइट पीसे थे ये शामी कबाब, उस यानी शामी कबाब का मसाला, और लेकिन फिर भी अब्बू ने जज कर लिया भाई।
कह रहे हैं लोच नहीं यार, सिल पे नहीं पिसे हुए ये। हाँ, उन्होंने खाती जज कर ली, कह रहे हैं सिल पे नहीं पिसे हुए है ना। और आज वो हमारे पास लहसुन वाली चटनी भी नहीं थी, तो मैंने ग्रीन रायता बनाया था।
अच्छा हाँ, अब ये यहाँ इस टाइम तक अब ये जा चुकी थी नहाने के लिए फाइनली।
तो खैर हम्म,
<laughs> और फिर उसके बाद ये था कि ना आप ने कह दिया था कि जल्दी से ना आप चावल को निकाल लेना, और दम तो काफ़ी देर पहले हो चुके थे, दम पे लगा दिए थे, और फिर मैं निकाल रही थी। और उसके बाद अम्मी बैठ गई थी niyaz देने के लिए। मैंने सोचा फ़ौरन से ना यहाँ पे दस्तरखान लगा देते हैं क्योंकि टाइम हो गया था काफ़ी ज़्यादा,
क्योंकि तकरीबन पाँच तो बज गए थे हमें खाना खाते खाते, और सुबह का नाश्ता का किया हुआ था, सुबह का नहीं किया हुआ था, दस ग्यारह ग्यारह बारह के बीच में हमने नाश्ता किया था।
पाँच सवा पाँच। हम्म। हाँ, तो फाइनली जी हमारा दस्तरखान लग गया है और आप सबका भी दस्तरखान इसी तरह से सजे, आमीन सुम्मा आमीन। और देखिए माशाल्लाह से कबाब इतने अच्छे गोल्डन गोल्डन फ्राई हुए हैं और ये हमारी कढ़ाई आ गई जी। और फिर इसके बाद है हमारा क्या pulao है, और पता नहीं क्यों pulao की बोटियाँ ऐसी काली हो गई।
pulao.
आप लोग बताएगा ऐसा क्यों होता है या ऐसा गोश्त
मेरा अंदाज़ा ये जो गोश्त था वो भैंस का था, गाय का गोश्त नहीं था, सीधी सी बात है।
मे बी मे बी पॉसिबल हो सकता है, हो सकता है।
और अब्बू घर के पास से लेकर आए थे, जहाँ से ले हम लोग मंगवाते हैं ना वहाँ से नहीं आया था, नहीं तो गोश्त बहुत अच्छा होता है। वैसे इम्तियाज़ का गोश्त भी मैंने यूज़ किया है, वो भी अच्छा होता है। और उसके भी गोश्त ना ऐसा नहीं होता, काला नहीं पड़ता, सॉफ्ट रहता है उसका गोश्त ना।
हाँ पहली बार ही हुआ है।
हाँ पहली बार हुआ इस तरह से, नॉर्मली इस तरह से होता नहीं है। अब्बू तो बहुत देख कर लेकर आते हैं हर चीज़ ना।
हम्म।
खैर उस दिन मुझे जल्दी थी तो मैंने मंगवा लिया था। अच्छा यहाँ पे मैंने रायता मंगा बना लिया था क्योंकि हरी चटनी के क्यूब्स बने हुए रखे हुए हैं, जब बने हुए रखे हो ना तो आसानी हो जाती है।
हाँ।
बस दही के अंदर आपने क्यूब्स ऐड कर दिए और आपने ना ये रायता बना लिया। अच्छा भाई ने पहली बार देखा इस तरह से रायता बनते हुए, तो मैंने क्यूब्स ऐड करके उस पर रख दिया दस्तरखान पे ना प्याला। भाई कह रहे ये क्या तुमने गंदा गंदा ऐड कर दिया, वो ना ग्रीन ग्रीन नज़र आ रहे, तीन क्यूब्स रखे हुए ना। मैंने कहा भाई, मैंने कह रही ये क्या डाल दिया तुमने इसके अंदर, दही के अंदर।
दही के अंदर।
मैंने कहा भाई मैंने कुछ नहीं डाला, ये चटनी के क्यूब्स हैं। कह रहे अच्छा। मैंने कहा हम बना के रख लेते हैं, आसानी हो जाती है। तो उनको पता ही नहीं, तो वो कह रहे अच्छा। <laughs> और तो बस हाँ हम लोगों ने खाना वाना खा लिया था और खाना अच्छा बना था माशाल्लाह से।
तो खैर ऐसे होती रहती है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने खाना खा लिया था, अल्लाह का शुक्र है।
अस्सलाम वालेकुम everyone,
अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to humare vlogs. और आप सबको बहुत बहुत 12 rabi ul awal बहुत बहुत मुबारक हो हम दोनों की तरफ से।
हम दोनों की तरफ से।
तो भाई सारे हमारे काम हो चुके, खाना बन गया था, niyaz हो गई थी।
हम्म शक्लें दिख रही होंगी थकी थकी सी।
<laughs> ये तो अभी मेंटेन की थोड़ा
हाँ जोया ने थोड़ा ज़्यादा मेंटेन कर लिया। और पीछे वो हैंगर लटका है, उसको इग्नोर कीजिएगा।
यार वो हाँ उसे इग्नोर कीजिएगा, घर है जाहिर है, हम वो थोड़ी कर रहे हैं, नहीं ये भी नहीं।
नहीं हम स्टूडियो में नहीं बनाते अपने vlogs.
अच्छा तो खैर हम हो गए थे तैयार, हमने बोला थोड़ा अपने आप को फ्रेश करते हैं और आपके सामने आते हैं और थोड़ी सी बातचीत करते हैं, बातचीत नहीं बस आपको सलाम करते हैं और फिर जाएंगे।
हम्म और
अभी हम जा रहे हैं बाहर, थोड़ी सी बाहर की रौनकें देखने के लिए।
इसलिए तैयार हुए हैं, इसलिए हमने लिपस्टिक लगाई है, इसलिए तैयार हुए हैं बहुत महीनों के बाद।
हाँ बेसिकली लिपस्टिक लगाया, काजल लगाया आज फर्स्ट टाइम, फर्स्ट टाइम नहीं बहुत साल, शायद साल बाद, आई थिंक सो।
हाँ शायद शायद
हाँ तो पता नहीं क्या भूल जाते हैं कभी।
नहीं नहीं वो एक फैशन आता है, भूल नहीं जाते हैं। बीच में चल रहा था कुछ दो तीन साल पहले काजल का, तो जोया की आंखें काजल से भरी रहती थी।
अरे ये तो बहुत चुन्ना मुन्ना है, मैं बहुत डार्क वाला सम टाइम कभी कभी दिखा दूंगी।
हाँ बहुत डार्क वाला जोया लगाया करती थी। अच्छा खैर हम लोग जा रहे हैं, हाँ हम लोग जा रहे हैं बाहर थोड़ी सी रोशनी देखने के लिए। वैसे तो रात हो चुकी है, रौनकें देखने के लिए।
रोशनी नहीं रौनकें देखने के लिए।
वैसे तो रात हो चुकी है और हमारे सारे काम ख़त्म हो गए थे और चाय वाय से सब चीज़ों से फारिग हो गए थे।
हम्म
तो हमने कहा यार कपड़े चेंज किए हुए, थोड़ा सा तैयार होकर निकलते हैं बाहर अब्बू के साथ और देखते हैं क्या मतलब रोशनी वगैरह क्या हो रही है और लाइटिंग्स वगैरह थोड़ी सी देख लेंगे।
हम्म क्योंकि हम निकले ही नहीं, रात के टाइम हम निकले ही नहीं, इत्तेफाक ही नहीं हुआ निकलने का, तो फिर हमने बोला चलो आज निकलते हैं, मौका भी है, आपको भी लेके चलेंगे।
हाँ और आपको भी लेके चलेंगे अपने साथ, यानी कि मोबाइल को लेके चलेंगे अपने साथ ताकि हम उसको रिकॉर्ड कर सकें।
<laughs> नहीं नहीं आपको भी हाँ रिकॉर्ड कर सकें और आपके साथ शेयर कर सकें कि कैसा लग रहा है।
हाँ
और तो फिर चलते हैं।
चलें।
तो बस हम लोग घर से निकले थोड़ी थोड़ी जगह पे जहाँ जहाँ जोया को लाइट वगैरह नज़र आई ना, तो जोया ने वो कैप्चर कर ली लाइट वगैरह। और मतलब हमें तकरीबन कितना टाइम हो गया था निकलते निकलते ना, साढ़े सात तो बज गए थे।
हमें साढ़े सात पौने आठ शायद बज गए थे।
हाँ, साढ़े सात पौने आठ बज गए थे, क्योंकि
हाँ, जब ही आप लोगों को आज ना व्लॉग थोड़ा सा लेट मिलेगा, ज़ाहिर है टाइम लगता है इन सारे कामों में। तो खैर मुझे जहाँ जहाँ रोशनियाँ दिख रही थी, जहाँ जहाँ अच्छा सा माहौल दिख रहा था, तो मैंने कोशिश करी कि मैं आप लोगों के लिए ज़रूर रिकॉर्ड करूँ। और काफ़ी अच्छा लग रहा होता है कि ना इतनी अच्छी अच्छी ना रौनकें देख के बड़ा मज़ा आ रहा होता है। तो खैर बस थोड़ा बहुत ही रिकॉर्ड कर पाई क्योंकि
क्योंकि हम बहुत दूर नहीं गए थे, मतलब हमें पता है कौन कौन से एरिया में बहुत अच्छा अच्छे से डेकोरेट हुआ हुआ होगा एरिया, या बहुत अच्छे से आ, सजा हुआ होगा, लेकिन हम वहाँ जा नहीं सके क्योंकि रात का टाइम था और हिम्मत भी नहीं थी।
हाँ हिम्मत नहीं थी बिल्कुल भी।
बस करीब करीब आप कह लें जो जो हमें जगहें नज़र आई वहाँ वहाँ से हम लोगों ने कैप्चर कर लिया।
हम्म।
और क्या कहते हैं बहुत ज़्यादा मतलब हम कहाँ तक गए थे, हैदरी तक गए थे, इससे आगे नहीं गए हम लोग ना।
हैदरी तक गए थे और उसके बाद
अब इससे आगे जाते तो मुझे पता है हमें हमें मिल जाती, जैसे कि हुसैनाबाद पे बहुत अच्छा सजा हुआ होता है वहाँ पे, या फिर गुरु मंदिर पे वो जो मस्जिद सजी हुई होती है वो बहुत अच्छी सजी हुई होती है।
हम्म।
अगर हम उस तरफ निकलते ना तो लेकिन हम लोगों को बहुत टाइम हो जाता, रात हो जाती आते आते। तो इस वजह से बस हमने थोड़ा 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 बहुत ही ना कैप्चर कर पाए। और हम लोगों का इरादा था हम लोग जाएंगे तो हम ice cream खाएंगे, क्योंकि हम लोगों को अच्छी लगती है ice cream.
जाएंगे। हम्म। अच्छी लगती है। तो फिर हम आ गए थे इधर अल्फाइन गलेटो में। और ये कहाँ का है, ये टू के, हाँ टू के का जो स्टॉप है ना वहाँ पे है।
ये टूके के पास है।
और हमें यहीं पे आना पसंद है, सही है, यहाँ पे आ जाते हैं और यहाँ का माहौल भी अच्छा है। कुछ कुछ जगह अलग अलग जगहों पे ये बने हुए हैं अल्पाइन गलेटो, लेकिन सब जगह का माहौल हमें नहीं समझ में आता। यहाँ पे माहौल अच्छा होता है और ज़्यादा रश भी नहीं होता इस टाइमिंग पे ना। तो हम यहाँ पे आ गए थे और यहाँ पे आके भाई हमने अपनी ऑर्डर ऑर्डर दिया। और इसके बाद फिर मैं आपको दिखाऊंगी यहाँ की ice cream की रेंज ज़बरदस्त वाली, मुझे बहुत पसंद है।
यहाँ का हमें फ्लेवर अच्छा लगता है तो इस वजह से भी हम आ जाते हैं।
हम्म।
तो हमें उधर की ice cream अच्छी लगती है, मेहरान की भी अच्छी होती है, लेकिन यहाँ की भी अच्छी होती है ice cream.
हम्म।
और मुझे यहाँ का सिर्फ कुल्फ़ा फ्लेवर अच्छा लगता है। मैं जब आती हूँ यही फ्लेवर खाती हूँ, क्योंकि मैं चॉकलेट वगैरह से खैर बोर हो गई हूँ। कभी कभार पिस्ता खा लेती हूँ, और कभी कभार दिल चाह रहा होता है ना ज़्यादा खाने का, जैसे ये लोग खा रहे होते हैं तो इन्हीं के आ, कप में से लेके खा लेती हूँ। तो मतलब वन स्पून, इससे ज़्यादा नहीं खाती मैं ice cream.
हाँ तो खैर बस मैं दिखा रही थी आप लोगों को यहाँ के फ्लेवर्स वगैरह, और काफ़ी मज़ेदार से होते हैं। और फाइनली जी फाइनली कि हमने वहाँ पे बैठ के ice cream बहुत टाइम के बाद खाई।
हाँ शुक्र है सब खुल गया, नहीं तो हम बीच में गए थे तो हमने एक बार बाहर बैठ के खाई थी। बाहर बैठ के खाना खैर अच्छा नहीं लगता, मैं तो गाड़ी में ही बैठ के खा खा लेती हूँ, वो ज़्यादा कंफर्टेबल।
हाँ, क्योंकि पूरा ट्रैफिक जाते हुए आपको ही देख रहा होता है, तो वो अच्छा बिल्कुल भी नहीं लगता कि ना कोई हम खा रहे हो और कोई आपको देखता हुआ जा रहा हो, बहुत ही बुरा लगता है।
हाँ वो अच्छा नहीं लगता। हाँ
तो खैर बस शुक्र है अल्लाह का कि ना अंदर की बस अंदर बैठने के लिए अलाउ हो गया है और हमने वहाँ पे बैठ के ice cream खाई। काफ़ी देर काफ़ी देर तो नहीं, आधा घंटा खाली हम बैठे हुए थे और काफ़ी सुकून मिला यार, क्योंकि पूरा दिन के थके हुए ना आपको एक रिफ्रेश कुछ चाहिए होता है कि कुछ कुछ तो फ्रेश हो जाए।
कुछ रिलैक्स होने के लिए कुछ चाहिए होता है।
हाँ।
तो ये हमारा ना लास्ट वाला मील था दिन का कि हम लोगों ने ice cream खाई और इन लोगों ने सबने दो दो स्कूप खाए और मैं मेरा मेरा क्योंकि पेट बहुत ज़्यादा भरा हुआ था, मैंने कहा यार मेरा ना बिल्कुल भी नहीं दिल वो हो रहा, तो फिर मैंने बस एक ही स्कूप ले लिया था। मैं शरीफ बच्ची हूँ।
<laughs> नहीं नहीं, शराफत वाली बात नहीं है। अपिया ने कहा कि अगर मैंने दो स्कूप खा लिए ना तो खाई नहीं जाएंगे, उसके अलावा इन्हें ना नींद आने लगेगी और इनसे ना घर जाके वॉइस ओवर नहीं होगा।
मैंने कहा मुझसे खाए नहीं जाएंगे, वो वेस्ट हो जाएगा। हाँ, नींद तो मुझे खैर अभी भी आ रही है, क्योंकि आप इतना सारा जब मीठा खा लेते हैं ना तो उसके बाद नींद बहुत अच्छी आती है।
<laughs>
तो फिर खैर मुझे तो खैर नींद आ ही रही है, हकीकत में आ रही है। और मैं पानी वानी पी के फिर ज़रा अपना दिमाग फ्रेश करके फ्रेश फ्रेश करके बैठी थी ताकि क्या कहते हैं, हाँ वॉइस ओवर कर सके अच्छे से।
फ्रेश करके बैठी हुई थी ताकि वॉइस ओवर कर सकें और अच्छे तरीके से वॉइस ओवर कर सकें और आपके साथ शेयर कर सकें कि हमारा पूरा दिन कैसा गुजरा। और आप लोग ज़रूर बताइएगा कि आपका 12 rabi ul awal का दिन कैसा रहा, कैसे niyaz की, क्या करा, ज़रूर हाँ क्या क्या बनाया आज के दिन ख़ास तौर पे ज़रूर बताइएगा।
और क्या-क्या बनाया।
हम सारे कमेंट्स पढ़ते हैं, आप सबको पता ही है, और सबके कमेंट्स लाइक भी करते हैं। तो आप सब ने ज़रूर बताना है कि आप लोगों ने आज क्या क्या किया। और इसी के साथ कर देते हैं अपने व्लॉग को एंड। आप लोगों ने बताना है आज का व्लॉग कैसा लगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ साथ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ बेल बेल आइकन को क्लिक करना नहीं भूलेगा। हम दोनों को अपनी दुआ में याद रखिएगा। Thank you for watching.
Thank you for watching.
अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़।